विस्तर में लेटे लेटे बस ही एक चौपाई मन में पढ़ लीजिए, रातो रात आपकी किस्मत चमक जाएगी कोई भी इंसान कितना भी हिम्मती और धैर्यवान क्यों न हो उसकी जीवन में कभी कोई ऐसी स्थिती जरूर आती है जब उससे निपटने में खुद को लाचार महसूस करता है खुद को बेहत असाहय समझता है ऐसे में हर परेशान या विपत्तियों से घिराव्यक्ति अपने भगवान को याद करता है उनकी शरण में जाता है उनकी पूझा अर्चना करता है गुरुजी बागिश्वर धाम सरकार जी कहते हैं कि आप ऐसी स्थिती में संकट मूचन हनुमान जी की चौपाईयों का या हनुमान चालिसा का सहारा ले सकते हैं जिनका स्मरण और जाप करने से आपकी हर परिशानी से आपको छुटकारा मिल सकता है चलिए जानते हैं हनुमान चालिसा की कुछ शौपाईयों के बारे में जिनका असर आपके जीवन पर बहतर तरीके से पड़ेगा पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंतितक आपकारी माना गया है जो व्यक्ति मंगलवार या शनिवार के दिन हनुमान चालिसा का पार्ट करता है उसके जीवन की सारी परिशान या दूर हो जाती है जो तिस शास्त्र में कहा गया है कि अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में शनी दोश है तो उसे नियमित हनुमान चाल बुद्वार और रविवार को कभी भी किसी को उधार ना दे मंगलवार को हनुमान चालिशा का पाट करके हनुमान मंदिर में नारियल रखना अच्छा माना जाता है ऐसा करने से कर्द से जल्दी मुक्ति मिलती है अगर आप बेरोजगार है या आपका बिजनस घाटे में जा रहा है तो आप हनुमान जी के मंदिर में मंगलवार के दिन सुंदर कांड का पाठ करें प्रते दिन हनुमान चालिसा का पाठ करें हो सके तो पाठ शनिवार को हनुम चुला चढ़ाएं, शुक्ल पक्ष के किसी भी मंगलवार की रात को हनुमान जी के मंदिर में दो दीपक जलाएं और हनुमान 40 काँ 11 बार पाथ करने के बाद पहले देशीगी का एक छोटा दीपक जलाएं दूसरा नौ बत्तियों वाला एक दीपक जलाए जिसमें सरसू का तेल और दो लॉंग भी डाल दे इसे राद भर जलते रहने दे छोटा दीपक अपने दाहिनी तरफ और बड़ा दीपक हनुमान जी के सामने रखे ऐसा आप पांच मंगलवार को लागातार करें आपको अगर किसी बात पर बहुत तनाव या चिंता हो आप कई रोगों से घिरे होए हो तो ऐसे व्यक्तियों को मन भी ही बिस्तर पर लेट कर या बैट कर भी हनुमान जी का ये मंत्र ओम हनुमते नमा का जाप करते रहना चाहिए रात में सोने से पहले आप बिस्तर पर ही इस मंत्र को 108 बार जाप करके सोजाए और सोवा उटकर नहा धोकर आप अगर बैट सकते हैं तो एक आसन पर बैटकर इस मंत्र का जाप करें ऐसा नियमित करने से आपका तनाव चिंता और बिमारी सब धीरे धीरे खत्म होने लगेगी आपकी किस्मत बदलते देर नहीं लगेगी आईए अब जानते हैं गुरुजी द्वारा बताई गई हनुमान चालिसा की कुछ चौपाईयों और उनके महत्मों के बारे में भूत मित्रूप से इस चौपाई का जाप करने से मन से दर चला जाता है नासे रोग हरी सब पीरा जो सुमरे हनुमत बलबीरा इस चौपाई को सबसे ज़ादा महत्वपूर माना गया है क्योंकि हनुमान जी आठ सिधिया और नौ निधियों के दाता है इन्हें ये वर्दान स्व किसी व्यक्ति को अगर ज्यान बुद्धी विवेक धन और दौलत चाहिए तो उसे हनुमान चालिसा की चौपाई का नियमित जाप जरूर करना चाहिए विद्या और बुद्धी के लिए तो ये चौपाई बहुत उपयोगी है हनुमान जी के भक्तु के लिए गुरु जी दौरा बताया गया गी उपाए अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कीजेगा और इस वीडियो की जानकारी जाद से जाद लोगों को जरूर शेर कीजेगा दोस्तर वीडियो में दी गई सारी जानकारी हमने इंटिनेट के माध्यम से लिए इसमें हमारा की हस्तक शेप नहीं है इस वीडियो का मक्सद कीवल आप सभी को पुरी जानकारी देना है ना कि किसी के भी धार्मिक भावनाओं को ठेज पहुंचाना वीडियो को अंचे तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद तो मिलते हैं अग्या वीडियो में